Hello guys, welcome back to Unicorn Academy. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं vit के फ़ेज़ टू के काउंसलिंग के बारे में। हम आपको कट ऑफ बताएंगे सभी ब्रांच का एंड हम लोग फ़ेज़ थ्री के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले वेलोर कैंपस के बारे में बात कर लेते हैं। फेज़ वन का हमने ऑलरेडी कट ऑफ का वीडियो डाल दिया था एंड फ़ेज़ टू का देख लेते हैं। उसके साथ साथ हम लोग फ़ेज़ थ्री का एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स भी देखेंगे। तो वेलोर में सी एस सी कैंपस की अगर बात करें तो फ़ेज़ वन में ही कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री फिल हो गई थी एंड फ़ेज़ टू में कैटेगरी फोर का कट ऑफ रहा है ट्वेंटी वन के के अप्रॉक्स एंड कैटेगरी फाइव का थर्टी के के अंडर में रहा है। तो कैटेगरी फोर भी फिल हो गया है एंड कैटेगरी फाइव भी नियर फिल हो गया है पूरा। अब बात करते हैं सी एस सी स्पेशलाइजेशन के बारे में। तो फ़ेज़ वन में दो कैटेगरी फिल हो गई थी, category one and category two. Category three का कट ऑफ ट्वेंटी थ्री के के अंडर रहा है, कैटेगरी फोर का कट ऑफ थर्टी वन के के अंडर रहा है एंड कैटेगरी फाइव जो है वो फोर्टी फाइव के के अप्रॉक्स है। तो नियरली कैटेगरी फाइव भी फिल हो गया है फ़ेज़ टू में। तो फ़ेज़ वन में शुरू के दो कैटेगरी फिल हुई थी एंड फ़ेज़ टू में कैटेगरी थ्री, कैटेगरी फोर फिल हो गई है, कैटेगरी फाइव नियरली फिल हो गई है। सारे स्पेशलाइजेशन का, जिसमें डेटा साइंस के साथ information security, IoT and bioinformatics भी इंक्लूडेड है। बात करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में। तो फ़ेज़ वन में category one and category two fill हो गई थी एंड फ़ेज़ टू में कैटेगरी थ्री का कट ऑफ ट्वेंटी टू के के अंडर रहा है, कैटेगरी फोर का थर्टी थ्री के के अप्रॉक्स, कैटेगरी फाइव का फोर्टी फाइव के के अप्रॉक्स। तो फ़ेज़ टू में कैटेगरी थ्री और कैटेगरी फोर पूरी फिल हो चुकी है, कैटेगरी फाइव भी नियरली फिल हो गई है। अब ई सी के बारे में बात कर लेते हैं वेलोर, vit vellore की। तो फ़ेज़ वन में कैटेगरी वन पूरी फिल हो गई थी। तो फ़ेज़ टू में क्या क्या हुआ है, कैटेगरी टू का कट ऑफ ट्वेंटी वन के के अप्रॉक्स रहा है, कैटेगरी थ्री का कट ऑफ थर्टी वन के के अंडर, कैटेगरी फोर का कट ऑफ फोर्टी थ्री के के अप्रॉक्स रहा है एंड कैटेगरी फाइव अभी चल रहा है। तो फ़ेज़ टू में कैटेगरी टू फिल हो गई, कैटेगरी थ्री फिल हो गई है एंड कैटेगरी फोर भी फिल हो गई है, कैटेगरी फाइव अभी चल रहा है। तो अगले जिनका भी मतलब फ़ेज़ थ्री में कैटेगरी फाइव में आपको ई सी मिल सकता है। अब बात करते हैं मैकेनिकल के बारे में। तो फ़ेज़ वन में मैकेनिकल पूरा फिल हो गया था category one and category two से स्टार्ट होगा फ़ेज़ टू में। तो कैटेगरी टू का कट ऑफ रहा है ट्वेंटी नाइन के के अप्रॉक्स एंड कैटेगरी थ्री का कट ऑफ फोर्टी फाइव के के अप्रॉक्स। जितने भी बच्चे थे कि फ़ेज़ टू का ट्वेंटी के से फोर्टी फाइव के तक का काउंसलिंग था फ़ेज़ टू में, तो फोर्टी फाइव के के अप्रॉक्स ही रहा है कैटेगरी थ्री का कट ऑफ। तो फ़ेज़ टू में कैटेगरी टू जो है वो मैकेनिकल की पूरी फिल हो गई है एंड कैटेगरी थ्री भी नियरली फिल हो गई है। तो ये हमने फ़ेज़ टू के कट ऑफ्स के बारे में देखा। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर बात करें तो आपको सी एस सी जो है तो वो कैटेगरी फाइव तक पूरी फिल हो गई है एंड चॉइस फिलिंग के हिसाब से सभी को मिला है। एक्सपेक्टेड जो भी है, जैसे चल रहा है कैटेगरी वन टू थ्री फोर फाइव, तो अगली कैटेगरी में आपको आ सकता है। सी एस सी स्पेशलाइजेशन वाला अगर आप ऊपर रखते तो स्पेशलाइजेशन आपको मिल जाएगा। I T का भी कैटेगरी फाइव चल ही रहा है, हो सकता है टू थ्री थाउजेंड मतलब फोर्टी सेवन फोर्टी एट तक आपको कैटेगरी फाइव में ही मिल जाए।
एंड ईसीई का भी कैटेगरी फाइव चल रहा है, लेकिन उसका हो सकता है आपको फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव के तक भी जा सकता है कैटेगरी फाइव। मैकेनिकल का कैटेगरी फोर जस्ट स्टार्ट होगा। कैटेगरी थ्री भी हो सकता है फोर्टी सेवन फोर्टी एट तक चले जाए के तक। कैटेगरी फोर उसके बाद आपको मिलने लग जाएगा मैकेनिकल में वेलोर कैंपस में। तो ये तो वेलोर कैंपस के बारे में बात कर लिया हमने। अब चेन्नई कैंपस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सीएससी के बारे में, तो फेज़ वन के काउंसलिंग में सीएससी का कैटेगरी वन जो है वो फिल हो गया था। एंड फेज़ टू में कैटेगरी टू का कट ऑफ जो रहा है वो ट्वेंटी टू के के अप्रॉक्स रहा है। कैटेगरी थ्री का कट ऑफ थर्टी टू के के अप्रॉक्स एंड कैटेगरी फोर का कट ऑफ जो रहा है वो फोर्टी टू के के अप्रॉक्स रहा है। कैटेगरी फाइव जस्ट स्टार्ट हुआ है फिल होना। तो फेज़ टू में category two, category three and category four तीनों ही फिल हो गई हैं। और कैटेगरी वन जो है फेज़ वन में ही फिल हो गई थी। कैटेगरी फाइव जस्ट स्टार्ट हुआ है, तो अगले मतलब राउंड में हो सकता है आपको फिफ्टी फाइव के तक का, फिफ्टी फाइव के तक जिनका भी रैंक है उनको कैटेगरी फाइव में सीएससी मिल सकता है। अब सीएससी स्पेशलाइजेशन के बारे में बात कर लेते हैं, जिनके जितने भी ब्रांचेस हैं स्पेशलाइजेशन वाले सीएससी के। तो कैटेगरी फेज़ वन में कैटेगरी वन नियरली फिल हो गया था, तो 2000 और मतलब एडअप हुआ 20 के से, तो कैटेगरी वन का कट ऑफ 22 के के अप्रॉक्स रहा। कैटेगरी टू का कट ऑफ 27 के के अप्रॉक्स, कैटेगरी थ्री का कट ऑफ 41 के के अप्रॉक्स रहा है। तो यहाँ पे फेज़ टू में category one, two and three fill हो गई हैं। एंड अब कैटेगरी फोर मतलब स्टार्ट होगा, तो जिनका भी नेक्स्ट है मतलब फिफ्टी के तक अगर बोले फिफ्टी फाइव के तक आपको कैटेगरी फोर में ही सी एस सी स्पेशलाइजेशन का मिल जाएगा। तो ये हमने फेज़ टू का cut off and phase three का एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात किया V I T Vellore and Chennai campus के बारे में। आपका जो भी रैंक है जित जिस भी कैटेगरी में आपको मिला है आप कमेंट कर सकते हैं या फिर डाउट्स पूछ सकते हैं। अगर आपका 45 के रैंक से ज़्यादा है आपको किस में मिल सकता है, तो जल्द ही हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें डाउट्स को आंसर कर सकेंगे एंड प्रीवियस डाउट्स को भी लेने की कोशिश करेंगे जो पिछले कमेंट सेक्शन में, पिछले वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने किया था। तो इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।